नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Kasana DIGITAL FREE SHIKSHA के YouTube चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। सरकार आज पेश करेगी नकल विरोधी बिल, सजा के प्रावधानों पर होगी चर्चा, भर्ती पेपर लीक करने वालों से निपटने को सरकार का कदम। जी हाँ साथियों, विधानसभा स्तर का आज दूसरा दिन रहेगा जिसमें सरकार है वो नकल विरोधी बिल पेश करेगी। तो इसके ऊपर अच्छी खासी बहस भी होने के चांस हैं। अगर इससे रिलेटेड कोई नया अपडेट आएगा तो हम सबसे पहले आपको प्रोवाइड करवा देंगे। लेकिन आज की जो बड़ी खबर है वो भी देखेंगे इस वीडियो में। हम आगे आपको ये भी बताएंगे कि जो haryana police का पेपर लीक हुआ था उस मामले में भी बड़ी कामयाबी haryana police को हाथ लगी है साथियों, क्योंकि तीन कैंडिडेटों को और गिरफ्तार किया गया है जिनमें मुख्य आरोपी भी है। पूरी जानकारी के लिए वीडियो लास्ट तक जरूर देखें और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी दबा लें जिससे हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। चलिए अब पूरी खबर देख लेते हैं। भर्ती परीक्षाओं के पेपर लीक करने वालों पर सख्ती के लिए सरकार सोमवार को सदन में हरियाणा पब्लिक एग्जामिनेशन बिल पेश करेगी। पिछले दिनों हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन की ओर से कानून बनाने को लेकर भेजे प्रस्ताव के बाद यह बिल लाया गया है। बिल में सजा के तौर पर प्रॉपर्टी अटैच, कर्मचारियों की बर्खास्तगी आदि के प्रावधान रखे हैं। सदन में सजा के प्रावधानों पर चर्चा की जाएगी। वहीं कांग्रेस ने किसान आंदोलन व पेपर लीक मामले में काम रोको प्रस्ताव व ध्यान आकर्षण प्रस्ताव दिए हैं। ऐसे में सत्र के दौरान हंगामे के आसार रहेंगे। कांग्रेस विधायक प्रश्नकाल में कई मुद्दों पर सरकार को घेरने की तैयारी में हैं। विधायक निर्मल रानी कंप्यूटर शिक्षा पर सरकार से जवाब मांगेगी। तो साथियों, कई क्वेश्चन जवाब होंगे और एक ये बात भी आप देख सकते हैं, मोस्ट इम्पोर्टेंट है कि हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन को अभी तक कानूनी दर्जा नहीं है। इक्यावन वर्ष हो गए हैं। 1970 में हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन को बनाया गया था। उन्नीस सौ सत्तानवे में अधीनस्थ सेवाओं चयन, यानी कि इसका पहले नाम था अधीनस्थ सेवाएं चयन बोर्ड, फिर इसका नाम बदलकर हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग किया गया। उसके बाद दिसंबर 2004 में हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग अधिनियम बनवाकर इसको वैधानिक मान्यता दी गई थी। लेकिन हुड्डा सरकार ने 2005 में हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग निरसन विधेयक पारित करके और इसका कानूनी दर्जा है वो समाप्त कर दिया था। तो 2005 के बाद अब इसको दोबारा का जो वैधानिक मान्यता है वो नहीं मिली है। इसके बारे में भी कुछ चर्चा हो सकती है। और अब haryana police पेपर लीक मामले की जो बड़ी खबर है वो देख लेते हैं साथियों।
ये देख सकते हैं 12 दिन से जम्मू में डेरा डाले थे टीम, अब तक इस मामले में 28 गिरफ्तार हो चुके हैं। जम्मू कश्मीर से तीन और आरोपी काबू, आज कैथल लेकर पहुंचेगी टीम। तो साथियों, कैथल में जब इनको रिमांड पर लिया जाएगा तो बड़े खुलासे होने के चांस हैं, क्योंकि इनमें मुख्य आरोपी यानी कि जिससे आंसर की ली गई थी उसने आंसर की कहाँ से प्राप्त की या वो कहाँ से लेके आया है, इसका खुलासा होने के चांस हैं। ये पूरी खबर देख लेते हैं। सिपाही भर्ती पेपर लीक मामले में 12 दिन जम्मू कश्मीर में डेरा डाले बैठी कैथल पुलिस को एसआईटी को बड़ी सफलता मिली है। एसआईटी में शामिल सीआईए वन की टीम ने इंस्पेक्टर अमित अहलावत के नेतृत्व में रेड करते हुए जम्मू कश्मीर से तीन आरोपियों को दबोच लिया है। इनमें मुख्य आरोपी भी बताया जा रहा है। आरोपियों को पुलवामा व श्रीनगर के आसपास एरिया से काबू किया गया है। तीनों ही आरोपियों को गिरफ्तार करके एसआईटी कैथल के लिए रवाना हो गई है। पुलिस अधिकारी आरोपियों के बारे में कोई भी सूचना बताने से बच रहे हैं। साथियों, अभी तक जो न्यूज़ वालों को या किसी को भी ज़्यादा सूचना नहीं दी जा रही है, लेकिन दावा है कि आरोपियों से बातचीत कर जल्द ही खुलासा किया जाएगा। जिला पुलिस अब तक सिपाही भर्ती लीक मामले में 28 आरोपियों को काबू किया है। तो साथियों, अगर जो मुख्य आरोपी है वो गिरफ्तार हुआ है, क्योंकि बताया जा रहा है कि इसमें मुख्य आरोपी भी है, तो अगर मुख्य आरोपी है तो इसमें बड़े खुलासे होने के चांस भी रहेंगे। लेकिन साथियों, ये ही जो मेन आरोपी है वो नहीं है ये, क्योंकि इसने आंसर की प्रोवाइड करवाई थी। हो सकता है जैसे ही ये खुलासे हो तो कड़ी और भी आगे बढ़े। अब पुलिस के ऊपर है, पुलिस कितने बड़े खुलासे करती है और इस कड़ी को कितने आगे ले जाना चाहती है। आज बिल भी पास होगा, सभी तरफ नज़र रहेगी। आपको अगर हमारा ये अपडेट अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।